आई फ्रेंज आप देख रहे हैं वियस अस्टेलोजी मैं डॉक्टर गारा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ वियस अस्टेलोजी पे दोस्तों पिछली विडियो में हमें चर्चा की है मेश लगने से लेकर के कुम्ब लगने की कुंडली के जो जातक हैं वो कौन-कौन से रतन पहन सकते हैं और कौन-कौन से रतन उनके लिए वर्जित है आज के इस विडियो में हम बात करेंगे में लगने की कुंडली के जो जा तक हैं वो कौन-कौन से रतन पहन सकते हैं और कौन-कौन से रतन उनके लिए वर्जित हैं दोस्तों रतनों को लेकर के जैंस्टोंज को लेकर के पहले भी मैं दो वीडियो बना चुका हूं जिसमें बड़े विस्तार से और ब्रैसिकली मैंने आपको यह बताया है की रतन कब और क्यूं पहने जाने चाहिए साधि साथ रतन पहनने की जो विधी वह क्या होती है यदि आप जानना चाहते है उन वीडियोत को देखना चाहते है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं यहाँ पर आपको उन वीडियोस का लिंक मिल जाएगा अब मैं आपको यह बता देता हूँ कि यदि आपके मीन लगने की कुंडली है तो आप कौन-कौन से रत्र पहन सकते हैं दोस्तों गुरू या फिर ब्रहस्पती का रत्र पुखराज या फिर यलो सफायर इस कुंडली में बिल्कुल पहना जा सकता है इसके बाद में चंद्र का रतन मोती या फिर परल भी पहना जा सकता है फिर मंगल का रतन मुंगा या फिर रेट कॉरल ये भी पहना जा सकता है और इसी के साथ साथ बुद्ध का रतन पन्ना भी इस कुंडली में पहना जा सकता है कई लोग इस कुंडली में बुद्ध को बाधकेश मान लेते हैं मैंने पहले एक वीडियो बनाया है बाधकेश नाम से जिसमें मैंने आपको बताया है कि exactly बाधकेश थियोरी होती क्या है और यह होती भी है या फिर नहीं होती यदि आप इस थियोरी को जानना चाहते हैं इसका सत्य जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को इस चनल पर पहले देख सकते हैं तो इस कुंडली में मीन लगने की कुंडली में बूत का रत्र जो है पन्ना एमरॉल्ड ये भी पहना जा सकता है इसके बाद जो ग्रह जिन ग्रहों के रतन बज गए वो नहीं पहनना है कौन-कौन से बचे सूर्य का रतन मानिक या फिर रूबी इस कुंडिली में बिल्कुल भी नहीं पहना जाएगा फिर शुक्र का रतन ओपल ये भी नहीं पहना जाएगा हीर आया फिर डायमंड भी नहीं पहनना चाहिए, शुकर का रतन ही होता है और इसी के साथ साथ शनी का रतन, जो की नीलम या फिर ब्लू सफायर है, ये भी नहीं पहनना जाएगा तो ये तीन रतन बिल्कुल भी नहीं पहनना है अब दूस्तों एक और बात का अब ध्यान रखें मैंने जो रतन यहाँ पर बताए ना कि यह रतन पहने जा सकते हैं उनके साथ भी एक शर्त है कौन सी शर्त है? जो भी रतन है उनके स्वामी ग्रह यदि कुंडली में कहीं खराब हो गए तब भी वो रतन नहीं पहने जाएंगे चाहे मैंने आपको बताया यहाँ पर कि वो रतन पहन सकते हो लेकिन उन रतनों के स्वामी ग्रह कई कुंडली में खराब है खराब का मतलब होता है नीच राशी के हो गए तिसरे चटे आठवे या बारवे भाव में जाकर के बैठ गए तब भी उन रतनों को उन ग्रहों के रतनों को नहीं पहना जाता तो इस शर्तों का आप समझ गए हाँ यदि वो ग्रह जो मैंने आपको बताए जो रतन मैंने आपको बताए वो रतनों के जो स्वामी ग्रह हैं, वो यह दे कुंडली में कहीं अच्छे बैठे हैं, तो जरूर से उन रतनों को पहना जा सकता है, तो दोस्तों यहां पर हमने बात की है कि मीन लगने की कुंडली में कौन-कौन से रतन पहने जाने चाहिए, कौन-कौन से रतन पहने नहीं जाने चाहिए मुझे विश्वास है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा आपको ये बात समझ में आई होगी यदि आपको वीडियो पसंद आता तो प्लीज इसे लाइक करें इसे शेयर भी करें ताकि दूसरे भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें दूस्तों आप ने धन्यवाद बबाए